Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So जैसा कि स्टूडेंट्स आप सभी जानते हो कि एग्जामिनेशन में बहुत कम टाइम बाकी रह गया है एंड ऐसे में आप लोगों को स्मार्ट प्रिपरेशन को फॉलो करना होगा। एंड सबसे पहले स्मार्ट प्रिपरेशन में आपको ये जानना जरूरी है कि एग्जामिनेशन का क्या पैटर्न रहता है और आगे आने वाले पेपर जो है वो आपका कैसे रहेगा। इसके लिए सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को अच्छे से समझिए। सो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही एक ऐसा तरीका होता है जो आपको एक आइडिया देता है कि एग्जामिनेशन में कैसे क्वेश्चंस आएंगे। खास तौर पर यहाँ पर आज अगर हम लोग Paper 1 की बात करें, इसमें सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ही एनटीए बार-बार गोल-गोल घुमा करके पूछता है एंड वही क्वेश्चंस एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। तो आप लोग Paper 1 में कैसे इस कम समय में भी 80 प्लस स्कोर करके जेआरएफ अचीव कर सकते हो, अपना 100% सिलेक्शन कर सकते हो, उसके लिए ये वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि आपके Paper 1 के फाइनल रिवीजन के लिए Quick Revision Question Bank मैं लेकर आई हूँ, जहां पर आपको 4500 से भी ज्यादा MCQs मिलेंगे। एंड मैं आपको 100% श्योरिटी देती हूँ कि इन क्वेश्चंस को अगर आपने रिवाइज कर लिया, चाहे आपने Paper 1 में अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा हो, Paper 1 का सिलेबस भी नहीं देखा हो, फिर भी अगर आप ये 4500 प्लस क्वेश्चंस को पढ़ लेते हो तो आप बहुत आसानी से Paper 1 में अच्छा स्कोर कर कर उसकी मदद से जेआरएफ Qualify कर सकते हो। सबसे बड़ा कंफ्यूजन Paper 1 की तैयारी या रिवीजन करते समय स्टूडेंट्स में क्या होता है, देखो आप लोग भी Paper 1 की अगर तैयारी कर रहे हो तो आप में सबसे बड़ा कंफ्यूजन यही होगा कि फ्रेश क्वेश्चंस कहाँ से लेकर आए, लेटेस्ट जो जून एग्जाम अभी हुआ है उन क्वेश्चंस को हम कहाँ से पढ़े। तो उसके लिए इन 4500 MCQs को हमने अलग-अलग यूनिट्स में डिवाइड किया है एंड हर एक यूनिट में आपको 500 से ज्यादा क्वेश्चंस हम देते हैं। जून 2023 जो लास्ट एग्जामिनेशन UGC NET का हुआ है, वहां तक के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सभी आपको यूनिट वाइज मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोग यूनिट नंबर 1 टीचिंग एप्टीट्यूड को पढ़ने जा रहे हो, उस यूनिट के सारे यानी कि 2021 से लेकर के 2023 तक के सभी क्वेश्चंस यहाँ पर आपको एक साथ मिल जाएंगे। इसी तरीके से हर एक यूनिट के सेपरेट फोल्डर्स हम आपको बनाकर देते हैं जो आपको एग्जामिनेशन की फाइनल रिवीजन के लिए बहुत ही ज्यादा मदद करते हैं। सो स्टूडेंट्स, हर एक, जैसे आपको पता है कि मल्टीपल शिफ्ट्स में एग्जाम होता है, तो हर एक ईयर के लगभग लगभग 30 शिफ्ट्स के क्वेश्चन पेपर विद सॉल्यूशन यहाँ पर हम आपको इस 45 MCQs में देने वाले हैं। साथ ही आपको कुछ Short Notes भी मिलेंगे ताकि अगर कोई कॉन्सेप्ट आपके मिस हो गए हैं, कोई कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं जो आपके अभी तक क्लियर नहीं हुए हैं एंड आपको लग रहा है कि वो इंपॉर्टेंट है, तो वो कॉन्सेप्ट्स भी आपके क्लियर हो जाएंगे।
जैसे ही आप ये क्वेश्चंस की सीरीज पढ़ना स्टार्ट करोगे, लगभग 200 से लेकर के 300 क्वेश्चंस तक आप लोग एक चीज तो 100% समझ जाओगे कि वही क्वेश्चंस बार-बार आ रहे हैं, आपको लगेगा वही क्वेश्चंस पढ़ रहे हो। इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है कि एनटीए का पेपर वन जो है वो पूरा का पूरा सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर ही निर्भर करता है। तो स्टूडेंट्स, मेरी इस बात को आप लोग गौर से सुन लीजिए कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही एक ऐसा जरिया है पेपर वन में जो कि आपको सिलेक्शन दिला सकता है। यहाँ पर जैसे मैंने आपको कहा बिल्कुल अपडेटेड क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। Unit-Wise MCQs हैं, जिसमें यूनिट से आप तैयारी शुरू करना चाहते हो डायरेक्टली उस यूनिट पे शिफ्ट हो जाओ। आपको मिनिमम 400 से मैक्सिमम 500 प्लस क्वेश्चंस यहाँ पर मिल जाएंगे हर एक यूनिट के। Short Notes अवेलेबल हैं जो कि आपके फाइनल प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। इसमें आपको करंट अफेयर्स की सीरीज भी मिल जाएगी एंड साथ ही मोस्ट Repeated MCQs भी मिल जाते हैं। हमने भी अपने एग्जामिनेशन की तैयारी इसी तरीके से की थी एंड लेटेस्ट पैटर्न है, बेस्ट तरीका है जो कि पर्सनली भी मुझे बहुत पसंद है एंड ये हमेशा हर स्टूडेंट को हेल्प जरूर करता है। लास्ट टाइम भी जितने स्टूडेंट्स थे जिन्होंने भी इसको फॉलो किया, 15 दिन में ये 4500 क्वेश्चंस पढ़े, उन सभी को इजीली जेआरएफ अपने first attempt में भी हो गया। ओके, इसके साथ ही चलिए आप लोगों की एक बेहतर तैयारी के लिए मैं आप लोगों को देती हूँ प्रैक्टिस क्वेश्चंस। प्रैक्टिस के लिए आपको मॉक टेस्ट का एक्सेस भी मैं दे दूंगी। हर एक यूनिट के मॉक टेस्ट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे जो कि इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में अवेलेबल हैं। ये सभी क्वेश्चंस भी आपको दोनों लैंग्वेजेस में मिल जाएंगे। तो स्टूडेंट्स आपको इसके लिए कुछ भी नहीं करना, सिर्फ गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कीजिए, इसकी पूरी इंफॉर्मेशन भी ले सकते हो एंड फीस पे करने से पहले चाहो तो डेमो पीपीटी, डेमो सेशंस भी इसके देख सकते हो ताकि आप लोगों को एक आइडिया हो जाए कि किस तरीके से ये क्वेश्चन बैंक आपके लिए प्रिपेयर किया गया है जो कि एक्चुअल में आप लोगों को इस शॉर्ट पीरियड में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। अब क्योंकि ये समय है कि आप लोगों को हार्ड वर्क नहीं करना, स्मार्ट वर्क करना है एंड नए कॉन्सेप्ट्स पढ़ने का भी समय नहीं है, तो यही वो एक तरीका है जो आपको जरूर फॉलो करना चाहिए। So thank you so much everyone for watching this video. I hope ये जो भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको दी है आप इसको जरूर अच्छे से फॉलो करोगे एंड कोई भी डाउट्स हैं बस मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए एंड गिवन नंबर्स पर भी कांटेक्ट करके आप इसकी पूरी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। So thank you so much and I wish you all the very best.